एंटाक्टिका बरफ से भरा हुआ इतना बड़ा कॉंटिनेंट है जिस पर 5 किलो मिटर की गहराई तक सिर्फ बरफ ही बरफ है इतनी ज्यादा बरफ और वो भी डेड़ करोड किलो मिटर तक पहली हुई यानि एंटाक्टिका का साइज अमेरिका से भी काफी ज्यादा बड़ा है बले ही जून जुराय की गर्मियों का मोसम हो लेकिन एंटाक्टिका का टेंपरेचर पूरा साल माइनस 50 डिगरी सेंटिगरेट से माइनस 90 डिगरी संटिगरेट तक रहता है इस शदीद तरीन ठंड की वज़ा से ही यहां जिन्दगी की उमीद बहुत ही कम है लेकिन उसके बावजूद भी पूरे एंटाक्टिका में 400 से भी ज्यादा लेक्स डिसकावर हो चुकी है जो बरफ की लेर के नीचे छुपी हुई है एंटाक्टिका में ना ही कोई टाइम जोन फॉलो होता है और ना ही यहां किसी कंट्री का कबजा है अताक कि पूरे एंटाक्टिका में सिर्फ दो एटीम मशिन्स लगी ही है कई लोगों का मानना है कि एंटाक्टिका की बरफ के नीचे कई राज पौशीदा है इन्होंने जहां चंद ऐसी चीजें भी तलाश की हैं जिनको देखकर साइंस भी हैरान रह जाती है और आज आप देखेंगे एंटाक्टिका की बरफ के अंदर से मिलने वाली चंद हैरत अंगेज चीजें तो आई ये शुरू करते हैं नमबर 8 2009 में एक डिसकावरी ने रिसर्चर्स के रोंग टे का लिक है जब एंटाक्टिका की बरफ के अंधर से एक बिली का धांचा मिला लेकिन इसमें हیरान करने वाली बात ये नहीं थी कि ये धांचा बिली का है नमबर 7, 2014 में आर्कियोलाजिस्ट को एंटार्टिका से इंतहाई हैरान कर देने वाली इंसानी खोपडियां मिली। पहली हैरानी की बाद ये थी कि एंटार्टिका में ये मिलने वाली पहली इंसानी खोपडियां थी। और दूसरी हैरानी की बाद इन खोपडियों की शेप थी। जी हाँ, नॉर्मल खोपडियों के मकाबले में ये खोपडियां काफी अलग दिखती थी, क्योंकि इनके सर जरूरत से भी जादा पहार निकले हुए थे। साइस्दानों का मानना था के खोपडियों की ऐसी शकल बच्पन से ही अजीब आदतों की वजा से बनती है और ये आदतें हजारों साल पहले एंशियंट सिविलाइजेशन में अपनाई जाती थी। इस तरह की खोपडियां आर्केलोजिस्ट को एजिप्ट और पैरू से भी म saying का मानना है कि ये कई और से नहीं बल्कर मार्स से तूट कर आया है क्यूंकि this meteorite Kyoo at पूरा कॉंटिनेंट अमेरिका से भी बहुत बड़ा है लेकिन साइसदानों को यहां से कुछ ऐसे सबूत मिले हैं जिनको देखकर यह अंदाजा लगाया जाता है कि लाखों साल पहले यह जगा रहने के काबिल हुआ करती थी। तो मालूम पड़ा कि यह कमस कम भी 70 लाख साल पुराने हैं तब ही यह अंदाजा लगाया जाता है कि 70 लाख साल पहले तक एंटाक्टिका का टेंपरिचर रहने के काबिल था और शायद तब यह पहाड गहरी बरफ से नहीं बलके ग्रेनवी से ढखे होते होंगे। लेकिन मौडरन साइंस ने जब इस पर मजीद रिसर्च की तब उनको जो मालूम पड़ा वो इससे भी ज़्यादा हैरत अंगेज था। जी हाँ मालूम पड़ा कि इस ग्लेशियर के नीचे एक बहुत बड़ा पानी का डैम है लेकिन इसमें मौजूद पानी की खास बात ये है कि इसमें सी वाटर से भी थ्री टाइम ज्यादा साल्ट है जिसकी वज़ा से ये फ्रीज नहीं होता। साथ साथ इस पानी में पहाडों से निकलने वाला आईरन भी मौजूद है। पर पाई जाती है जहां पर ऑक्सीजन और सन राइट का नाम और निशान तक नहीं होता। लेकिन ये बैक्टेरिया हमारी धर्टी पर कैसे आए ये राज अभी भी पूर्शीदा है। नमर टू हलांके पूरा एंटाक्टिका भरफ से भरा हुआ कॉंटिनेंट है। ये देखकर सब को यहीं लगेगा कि यहां पानी की कमी होना मुम्किन नहीं है। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि हमारी धर्टी पर अगर कोई सबसे ज्यादा खुश्क यानि ड्राए जगा है तो वो भी एंटाक्टिका में ही मौजूद है। ये ड्राए वैली एंटाक्टिका में ही डिसकवर की गई थी जहां पर पिछले 20 लाख सालों से एक मरतबा भी बारिश नहीं पड़ी। क्यूंकि इस ड्राए वैली में तेज तरीन हवाओं का राज है जिनकी स्पीड 320 किलोमिटर्स पर आर तक जाती है। इसी वज़ा से साइंस्दानों का मौना है कि तेज हवाओं की वज़ा से यहां मوجود पानी का कतरा कतरा एवपरेट हो चुका है। को ये भी बताते चलें कि अर्थ के तमाम एट्मोसफेर्स में से इस ड्राए वैली का एट्मोसफेर्स लाखों किलोमिटर दूर मार्स से काफी मिलता जुलता है। इसी वज़ा से नासा ने अपना वाइकिंग रबोर्ट मार्स पर भेजने से पहले एंटाक्टिका की ड्राए वैली में टेस्ट किया था। पर आया कहां से था। उमीद है ये वीडियो भी आप भरपूर लाइक और शेयर करेंगे। आप लोगों के प्यार भरे कॉमेंट्स का बेहद शुक्रिया मिलते हैं अगली शांदार वीडियो में।